हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर रहे हैं दोस्तों एक दवा एक आईड्राप दोस्तों जैसे कि आप सब लोग देख पा रहे हैं ये वीडियो में ब्रोमो टिम ब्रोमो टिम दोस्तों ये ब्रोमो टिम आईड्रॉप है जो टीमो लोल दोस्तों इस आखों में डाला जाता है दोस्तों आखों में प्रियोग के जाता है इस आईड्रॉप का जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों यह 5 ml का आईड्रॉप है 5 ml का आईड्रॉप है और इसका उप्योग पहले हम इसके बारे बता देते हैं दोस्तों क्योंकि किसी चीज को उप् कर रहे हैं किस लिए यूज कर रहे हैं यह भी जानना जरूरी है दोस्तों इसका रेट है 130 रुपए इसका रेट है 130 रुपए जो अन्नेमेट कल इस्टोरों पर अवलेबल होता है जैसा कि हम पहले वीडियो में बता है कॉम्बीगन कॉम्बीगन आईड्रॉप को बहने बता है वो भी दोस्तों वो रहता 460 रुपए अभी प्रजेंट टाइम में इस समय 490 रुपए उसकी अमार्पी हो गई है दोस्तों हम आपको दिखा रहे है एक उन्नेट ये है दोस्तों ये ये भी दोस्तों एलगन कंपनी की है कॉम्बीगन आईड्रॉप है इसकी अमार्पी इस समय प्रजेंट टाइम है दोस्तों 490 रुपए अभी की रेट है ये 490 रुपए 2021 पहली ये 460 की अवलेबल थी दोस्तों जै एलगन कंपनी का एक ये कॉम्बीगन आईड्रॉफ है अब इसका उप्योग इसका उप्योग हमने पहले इसका इसकी वीडियो में पहले बना रखी है अगर दोस्तों इसका कॉम्बनिकेंशन करते हैं कौन जादा अच्छा है और ये किसमें प्रियोग होता है ये किसमें प काम करती है जो यह काम करती है और जो यह काम करती है यह वह काम करती है यह दोनों ही काम करते हैं दोस्तों बस ब्रांड का फ्रक है यह लगान कंपनी क्या है दोस्तों कॉम्बिगन यह विस्प का नंबर वन कंपनी है और दोस्तों इसका यूज भी हाई प्रेसर या काला मोतिय जबिंद और उसके बाद जिसको गुलू कोमा बोलते हैं गुलू कोमा भारत की बहुत सबसे खतरनाग बिमारी है दोस्तों या क्यों कहें या यह कहें यह ऐसे इंसानों को अंधा कर देती कि इंसानों को पता ही नहीं चलता कि मेरे आँखों की रोसनी मुझे दिखना अधुंदलापन कैसे आ गया और एक दिन ऐसा होता है आप टिगनर खराब हो जाते हैं नसे सूख जाती है आँखों की और उनको दिखना बंद हो जाता है दोस्तों जैसे अब हम आपको मेन मुद्दे पलने चलते हैं कि साइड ड्र कि 20 21 यह झार न्र्मल प्रेसर है 10 से 20 के अंदर है 21 के андर है 21 तक है तो नॉर्मल प्रेसर है को टैंसन वाली बात नहीं दोस्तों अगर और देख़ा जाए इसके उपर अगर आपको जाता है तो उसको high pressure कहेंगे जिसको रोकने में इस eye drop का भी प्रियोग होता है, इस eye drop का भी प्रियोग होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग सुचते हैं कि ये eye drop ज्यादा बढ़ीका क्योंकि ये mehengi है, इसका अच्छा, दोस्तों हाँ सही है, ये eye drop ज्यादा अच्छा है क्योंकि सरप्रथम यूज इस आइड्रॉप का अप्योग करने के लिए डॉक्टर प्रस्क्राइब करेंगे बट जब आपके आखों में हाई प्रेसर कम होने लगागा सुधार होने लगागा तो इस आइड्रॉप को दोस्त महेंगा भी है और इस आइड्रॉप का प्रेस्क्राइब करेंगे क्योंकि जब ज्यादा प्रॉब्लम होता है इस आइड्रॉप को यूप किया जाता है जब थोड़ा बहुत प्रॉब्लम होता है और क्योंकि हर महीने तो हर महीने या पंदरा दिन में यह आइड्रॉप का यूप यूप करने में देते हैं दोस्तों ये दोनों का काम होई है इसका इसका दोनों का स्यम तुन लीजिए दोस्तों जैसे का ये आइड्रॉप है इस आइड्रॉप का प्रियोग जब इनसानों की आखों का प्रेसर बढ़ता है या यूं कहें काला मोतिया विंद या यूं कहें गोलो कोमा नाम का प्रिमारी आ जाता है तो उस लिए इस आई ड्रॉप का प्रियोग करने के लिए डॉक्टर प्रेस्क्राइब करता है कि इस आई ड्रॉप का प्रियोग करिए जिससे आपका हाई प्रेसर नॉर्मल प्रेसर में कनवर्ट हो जाएगा नॉर्मल प्रेसर धीरे-धीरे होने लगे और लोकोमा की काला मुतियाबिंद भी कहा जाता है काला मुतिया बिंद गुलोकोमा ही काला मोतिया ही गुलोकोमा है इसलिए दोस्तों आप इससे सतर करें और मैं यह भी कहना चाहता हूँ जैसकी उमर 40 के उपर है वो हमारे दादा जी चाचा जी सभी जो भी हो मातायों बहने वो डाक्टर को एक बार जरूर दिखाएं अपनी आखों को जरूर से ज जरूर दिखाएं क्योंकि 40 के उमर वाले लोगों को अधिकतर होने की विमारी होती है और दोस्तों जिसको बॉल लगता है या कुछ होर चोट लग जाती है उनको भी सावधानिया वरतनी चाहिए उनको एक बार जरूर डाक्टर के दिखा देनी चाहिए और इस समय प्रिज दोसा तो है लेकिन आखों के नजरों का जाने का भरोसा नहीं है दोस्तों और एक ऐसी चीज है अगर यह चली गए न दोस्तों तो फिर इसको लाने में कितना भी डॉक्टर पढ़ाई या कुछ भी किया हो मगर ला नहीं सकता इसलिए जब रोसनी जाने से पहले आप आपन लेती हैं दोस्तों उलुकोमा जब काला मुतिय बिंद होता है प्रेसर बढ़ता है अप्टिक नर्व जाम हो जाता है सूख जाता है जिससे आखों क्रियो से चली जाती है और धंदलापन क्या दोस्तों दिखाई भी नहीं देगा एक दिन ऐसा दिन आएगा और यह विमारी धीरे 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 लोगों को होता है इसलिए दोस्तों इतनी देर की वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ आप अच्छे से समझो और आप एक बार कोई भी इंसान हो एक बार जरूर आप अपनी आखों का नॉर्मल चिकप कराएं जरूर से जरूर दोस्तों मैं आप स ले जाकर चिक्राय दोस्तों आप विश्वास नहीं करोगे उसकी माइनस वन पॉइंट की चसमे लग गए दोस्तों और मैंने एक जगा नहीं चिक्राय दोस्तों इसलिए बोलता हूँ कि जरूर आप अपनी चिकप एक बार जरूर कराएं क्योंकि आपको पता नहीं चलेगा लेकिन आपकी नजरे कमजूर हो गई होंगी और उस समय आप बहुत पस्तावा फिल करेंगे दोस्तों इतनी दिर वीडियो बनाने का मतलब यही था कि आप अपनी आखों को लेकर सतरकता बढ़ते हैं और मुबाइल कम यूज करें धन्यवाद दोस्तों अब इतना बहुत है इसका प्योग इसका प्योग दोस्तों दोनों का काम होई है और यह गुलू कुमा के लिए प्रियोग होता है दोस्तों अब दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग ऐसे ही और वीडियो बनाना है या आपको दे सूबा का उपयोग दो बार करने के लिए डाक्टर बोलता है नहीं नौर्मली दो बार ये भी आपके सेहत के लिए आपके आखों के लिए बहुत फाइदे मन्न होगा जब आप टाइमिंग से इसका यूज करेंगे अन्वाद दोस्तों आगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सस्क्राइब जरूर करिए आपने दोस्तों में इस प्रॉब्लम क सेहर करिए दोस्तों और इस बीडियो को जरूर सेहर करिए क्योंकि मैंने इसमें बता रखा है कि जरूर से जरूर आप 40 के उमर के जो उपर हों वो जरूर चेक अप कराएं बाकि अगर दोस्तों जो मेरे छोटे भाई बहन चाजा चाची जो भी हो उनको भी जरूर चेक चाहिए 40 के अंदर हो या 20-21 साल के लोग हो सब लोगों को एक बार जरूर आपनी आखी दिखाना चाहिए नॉर्मली दोस्तों यह हमारी आपके हाथ जोड़ सके निवेदन है क्योंकि आखों के रोसनी अगर चली गए न दोस्तों तो कभी जीवन में कोई वापस नहीं ला सक सिर्फ प्रयास ही किया जाता है थैंक्यू दोस्तों धन्यबाद आपका प्यार सदा ही मुझ पर बनी रहे थैंक्यू धन्यबाद